Hello, I welcome to my YouTube channel study with BHASKAR. मैं आज आपके साथ देखिए जीएस क्वेश्चन का पार्ट सिक्स डिस्कस करूंगा। मैंने ऑलरेडी आपके साथ पार्ट फाइव डिस्कस कर चुका हूं, तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल पर चेक कीजिएगा। आज देखिए मैं आपके साथ पार्ट सिक्स डिस्कस करूंगा, जो कि आपके जो एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, क्योंकि ये सब आपके लिए जो practice set है आपका, जो कि कितना आपका कितना पढ़ाई हुआ है वो आप यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं क्वेश्चन के थ्रू। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे बोला गया है match match list one with the list two and select the correct answer using the code given below the list. देखिए यहाँ पे लिस्ट वन दिया गया है और लिस्ट टू दिया गया है, और यहाँ पे देखिए आपको करेक्ट आंसर जो कि यहाँ पे मार्क करना है। ओके, यहाँ पे पहले दिया हुआ है जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एमपी, जो एमपी है, यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा आपका, elected by an electoral college नहीं होगा, गलत है ये। उसके बाद उसके बाद है ऑप्शन टू आपका इलेक्टेड बाय द पार्लियामेंट, गलत है। उसके बाद इलेक्टेड बाय द लोकसभा, ये भी गलत है। Elected by adult voting, MP क्या होगा, इलेक्टेड बाय आपका एडल्ट वोटिंग। आप जब जब एमपी चुनते हैं तब आप खुद वोट देते हैं, जनता खुद वोट देती है। तो देखिए ए का फोर हो गया। उसके बाद देखिए प्रेसिडेंट, जो प्रेसिडेंट का होगा option number A elected by the electoral college. Okay, उसका देखिए वाइस प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट कैसे चुना जाता है, elected by the parliament. Okay, तो सी का टू हो गया। उसके बाद स्पीकर जो कि इलेक्टेड बाय द लोकसभा। तो देखिए कौन सा आंसर राइट हो गया, A four. Okay, A four, तो option number D is the right answer, A four, B one, C two and D three. Okay, और ये एक बात याद रखिए, हमारे जो अभी जो स्पीकर कौन है हमारे, उनका नाम है ओम बिरला, याद रखिएगा ओम बिरला। ओके, ओम बिरला याद रखिएगा। तो next question, which of the following appointments is not made by the president of India. कौन सा अपॉइंटमेंट जो कि हमारे भारत के प्रेसिडेंट द्वारा नहीं किया जाता है। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा option number A, okay, speaker of the Lok Sabha, ये जो कि लोकसभा खुद करता है। ओके, तो option number A is the right answer, ये नहीं करता। और देखिए हमारे जो भारत के अभी जो चीफ जस्टिस कौन है, उनका नाम है, तो आप याद रखिएगा शरद अरविंद बोबड़े। ओके, शरद अरविंद बोबड़े, ओके, भारत के जो कि चीफ जस्टिस है। उसके बाद देखिए चीफ ऑफ ऑफ एयरफोर्स, जो कि जो कि एयरफोर्स के चीफ कौन है अभी, मनोज मुकुंद नरवाने, सॉरी, जो कि एयरफोर्स के चीफ कौन है, राकेश कुमार सिंह भादुरिया, याद रखिएगा राकेश कुमार सिंह भादुरिया। तो याद रखिएगा राकेश कुमार सिंह भादुरिया जो कि चीफ ऑफ एयर स्टाफ है। ओके, उसके बाद देखिए चीफ ऑफ आर्मी कौन है अभी, उनका नाम है मनोज मुकुंद नरवाने, याद रखिएगा मनोज मुकुंद नरवाने। तो next question, Third question, in in India one rupee coins and notes and subsidiary coins are issued by, जो वन रुपी कॉइन होता है ना वो कौन इशू करता है? तो इसमें राइट आंसर होगा option number B, the central government. याद रखिए सेंट्रल गवर्नमेंट इशू करता है। और देखिए इसके लिए एक जो कि जो कि यहाँ पे वन रुपी नोट में जो सिग्नेचर होता है, एक सिग्नेचर किसका होता है, वो होता है आपका फाइनेंस सेक्रेटरी का। ये भी फैक्ट आप याद रखिएगा, फाइनेंस सेक्रेटरी का सिग्नेचर होता है और जो कि इशू कौन करता है, द सेंट्रल गवर्नमेंट. और देखिए हमारे भारत के जो कि जो कि कॉइन जिसको मिंट बोला जाता है, ये कितने हैं, वो चार है टोटल। हाँ चार यहाँ पे मिंट जो कि प्रिंट जो कि वहाँ से मिंट जो कि मतलब मैन्युफैक्चर होते हैं, वो चार जगह कौन कौन सा आप याद रखिएगा, मुंबई होए एक, उसके बाद उसके बाद कलकत्ता, हैदराबाद एंड नोएडा, इन चार जगहों पर जो कि कॉइन्स क्या होता है, मैन्युफैक्चर होता है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए इसका लिए ये जो ट्रिक एक बना है ये किसके लिए, जो कि हमारे करेंसी प्रिंटिंग प्रेस के लिए, याद रखिएगा, जो कि करेंसी प्रिंट है, जो कि नोट प्रिंट कहाँ होते हैं, चार जगह है वो। ट्रिक के साथ आप याद रखिएगा M S D N, okay, M S D N, M से होगा आपका आपका मतलब मैसूरू, एस से होगा आपका जो सालबोनी जो कि मध्य प्रदेश में है, उसके बाद डी से होगा आपका, डी से होगा आपका डा, डी से आप याद रखिएगा, जो एम से होगा आपका मैसूरू, एस से सालबोनी, डी से आप याद रखिएगा, डी से आपको मैं बताऊंगा, उसके बाद एन से नोएडा होगा, याद रखिए एन से नोएडा, डी का मुझे अभी याद नहीं है तो मैं थोड़ी देर बाद आपको ये नेक्स्ट वीडियो में आपको बोल दूंगा। ओके, तो इतना फैक्ट आप याद रखिएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन, जो क्वेश्चन नंबर फोर आपका जो यहाँ पे दिया है क्वेश्चन है, आप capital formation in an economy depends on, capital formation किसके ऊपर डिपेंड करता है? Option number C the right answer, total saving, याद रखिएगा total saving. Next question, if the tax rate increases with the higher level of income it shall be called, जब अगर आपका आपका टैक्स रेट भी इनकम जो कि, उसके बाद देखिए if the tax rate increases with the higher level of income it shall be called, इसको क्या बोला जाता है आपका, तो इसका जो राइट आंसर होगा फाइव का बी, ओके, इसको बोला जाता है progressive tax. Okay, progressive tax. Next question, new capital issue is placed in, new capital issue कौन से प्लेस में रखा जाता है, इसको बोला जाता है आपका प्राइमरी मार्केट। ओके, आपका कोई न्यू न्यू कैपिटल अगर वो इशू होता है तो उसे बोला जाता है प्राइमरी मार्केट। ओके, याद रखिएगा, वेरी मच इंपॉर्टेंट। उसके बाद देखिए, which is the highest body that approves five year plan in economy in in the country, जो फाइव ईयर प्लान है उसको जो अप्रूव करने वाला बॉडी कौन सा था, क्योंकि अभी तो जो जो प्लानिंग कमीशन नहीं है, तो कौन सा था, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, एनडीसी बोला जाता था। Option number D is the right answer. और याद रखिए प्लानिंग कमीशन का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, जो कि आपका 1950 में इसका जो कि एस्टेब्लिशमेंट किया गया था, प्लानिंग कमीशन 1950, याद रखिए वेरी मच इंपॉर्टेंट। अभी तो प्लानिंग कमीशन नहीं है, उसकी जगह पर कौन सा है, नीति आयोग, याद रखिएगा नीति आयोग। ओके, नीति आयोग, नेशनल जो कि नेशनल नीति आयोग बोला जाता है। और इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? वन जनवरी नाइन जो कि 2015 को, याद रखिए वन जनवरी 2015, ओके, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ के सीईओ कौन है? अमिताभ कांत, ओके, नीति आयोग के सीईओ कौन है? अमिताभ कांत। और उसके बाद देखिए इसके जो वाइस चेयरमैन कौन है? राजीव कुमार, याद रखिए राजीव कुमार। और इसके जो कि इस, इसके चेयरमैन कौन रहते हैं? भारत के प्रधानमंत्री इसके चेयरमैन रहते हैं। अभी भारत के प्रधानमंत्री कौन है? नरेंद्र मोदी। सो प्लानिंग कमीशन के चेयरमैन कौन है? सॉरी, नीति आयोग के चेयरमैन कौन है? वो है आ, हमारे आ, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो इतना फैक्ट भी आप याद रखिएगा, ओके। इसका जो फुल फॉर्म है National Institute of Transforming India. NITI Aayog का फुल फॉर्म क्या है? National Institute of Transforming India. तो इतना फैक्ट आप याद रखिएगा। The main focus of first five year plan was, main focus कहाँ पे था फर्स्ट फाइव ईयर प्लान का? तो option number A is the right answer, agriculture development. और जो कि फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में कौन सा मॉडल यूज किया गया था? हेरोड डोमर मॉडल, याद रखिए हेरोड, जो कि आपका Harrod Domar model, Harrod Domar model important है, याद रखिएगा। Next question, bank deposits that can be withdrawn without notice are called. Bank deposit जो कि बिना किसी जो कि मतलब नोटिस के विड्रॉ किया जाता है उसको क्या बोला जाता है? तो यहाँ पे देखिए इसका जो राइट आंसर होगा नाइन का डी, डिपॉजिट, डिमांड डिपॉजिट, याद रखिए demand deposit, option number D is the right answer. Next question, an expenditure that has been made and can not be recovered is called. एक एक्सपेंडिचर है जिसको मतलब बनाया जाता है और जो कि रिकवर भी नहीं होता, तो उसे बोला जाता है sunk cost. Okay, option number C is the right answer, sunk cost. Next question, the the practice of selling goods in a foreign country at a price below their domestic selling price is called, इसको बोला जाता है डंपिंग, याद रहे डंपिंग। ये जो जो ये जो डंपिंग टर्म है, जो जो कि जो टर्म है, ये अभी अभी चाइना भारत के साथ और बहुत सारे जो देशों के साथ ये यूज़ करता है, क्योंकि देखिए चाइना में बहुत जो कि सामान है वो सस्ते में बनते हैं, और जो कि हमारे डोमेस्टिक मार्केट में अगर इंडिया से सामान बनाया जाए तो उसका प्राइस ज़्यादा रहेगा, तो उसे यहाँ पे फेंक दिया जाता है, अच्छा फेंक दिया जाता है, तो उसे बोला बोला जाता है डंपिंग। तो ये पॉइंट भी आप याद रखिएगा। Next question, finance commission establish in, याद रखिए फाइनेंस कमीशन कब एस्टेब्लिश हुआ था? तो right answer is option number C 1951। Okay, याद रखिएगा 1951। सो देन देखिए फाइनेंस कमीशन, ओके। तो next question, accounting year of Reserve Bank of India runs from, जो कि अकाउंटिंग ईयर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का, तो आप याद रखिएगा कौन सा होगा, option number B is the right answer, July to June. एक फैक्ट याद रखिएगा जो कि पूरा देश का जो कि फाइनेंशियल ईयर कौन सा होता है, अप्रैल टू मार्च, ओके, लेकिन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जुलाई टू जून, ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा। और देखिए आरबीआई का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, 1935 में, ओके 1935। और जो कि आरबीआई का नेशनलाइजेशन कब हुआ था, 1949, ओके, 1949। और आरबीआई का जो कि फर्स्ट नॉन, नॉन ब्रिटिश जो कि, अ, नॉन ब्रिटिश गवर्नर कौन था? ऑसबर्न स्मिथ, याद रखिएगा ऑसबर्न स्मिथ। और सबसे, अ, और फर्स्ट भारतीय जो कि reserve bank of India governor कौन था? उसका नाम था सी डी देशमुख, याद रखिएगा सी डी देशमुख। और अभी जो कि रिजर्व बैंक इंडिया के जो कि, जो कि कौन है, मतलब अभी जो करंट जो कि गवर्नर कौन है, तो शक्तिकांत दास। इतना फैक्ट भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वो signs one rupee note, one rupee note का सिग्नेचर किसका होता है? तो right answer option number C, finance secretary, याद रखिएगा finance secretary. Next question, RBI was nationalised in, तो आपको बोला गया था 1949, ओके, याद रखिए 1949। Next question, which planet appears red, कौन सा प्लानेट जो कि रेड होता है कलर में, तो याद रखिएगा हाँ, विच प्लानेट अपीयर्स रेड, कौन सा जो कि प्लानेट रेड दिखाई देता है? Option number C is the right answer, Mars, okay, Mars जो कि रेड है कलर में, ओके। उसके बाद देखिए which gas, gas present in Mars which, which make Mars as a red planet, कौन सा गैस यहाँ पे पाया जाता है, तो उसका राइट आंसर होगा option number C, iron oxide. और यहाँ पे याद रखिए सारा सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा जो कि, अ, माउंटेन रेंज कहाँ पे, मार्स में, उसका नाम क्या है? निक्स ओलंपिया, याद रखिए निक्स ओलंपिया, ओके, वो हमारे जो कि माउंट, माउंट एवरेस्ट से भी बड़ा है निक्स ओलंपिया, याद रखिएगा वो भी मार्स में है। और मार्स में भारत ने एक मिशन भेजा था, मार्स ऑर्बिटर मिशन, ये भी याद रखिएगा Mars orbiter mission. Lunar eclipse is caused when, lunar eclipse जिसको बोला जाता है आपका, हमारे हिंदी में बोला जाता है, इसको बोला जाता है आपका जो चंद्र ग्रहण, जो कि कैसे होता है ये, तो इसका जो राइट आंसर होगा option number B, the earth comes between the sun and the moon. जब earth sun and the moon, sun and moon के बीच में आ जाता है तो उसको बोला जाता है सोलर जो कि लूनर एक्लिप्स। उसके बाद देखिए सोलर एक्लिप्स जिसे बोला जाता है आपका सूर्य ग्रहण, जो कि, जो कि, जो कि एक दिन पहले हुआ था, जो कि आपका 21 जून में हुआ था, ओके। तो ये कैसे होता है? The moon comes between the sun and the earth, जो मून है वो सन एंड, एंड अर्थ के बीच में जब आता है तो क्या बोला जाता है उसको? सोलर एक्लिप्स यानी कि चंद्र ग्रहण। और जो 21 जून को एक डे मनाया गया था, क्या था? योगा डे, याद रखिएगा योगा डे। और ये सबसे लंबा भी दिन है, ओके, जो कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सबसे लंबा दिन कौन सा है? 21 जून। Next question, in which year first step out on the moon, सबसे पहले मून, मून पर जो कदम रखने वाला व्यक्ति कितने सन में, कौन से ईयर में रखा गया था? 1969, ओके, याद रखें 1969। और <clears throat> ये एक यूएस का व्यक्ति था, ओके, यूएस का, उसका नाम, इसका नाम था आपका, इसका नाम एग्जैक्टली याद नहीं आया तो आप कमेंट सेक्शन में लिख लीजिएगा, ओके। तो ये थे आज के questions. Thank you for watching, do subscribe my channel and hit the bell icon. I will provide this type of informative videos.